aloe vera को इजिप्शियंस द्वारा प्लांट ऑफ इमॉर्टैलिटी कहा गया, जिसका मतलब है कि ये बिना सॉइल के पनपता भी है और इजीली जिंदा भी रह सकता है। aloe vera को पिछले कई हजारों सालों से इस्तेमाल किया जाता रहा है। क्या आप जानते हैं कि इजिप्ट की लास्ट क्वीन क्लियोपैट्रा, जिसकी खूबसूरती के चर्चे पूरे दुनिया भर में थे, वो अपने डेली ब्यूटी रूटीन में डोंकीज मिल्क से नहाने के साथ-साथ aloe vera का भी इस्तेमाल किया करती थी। aloe vera के इस्तेमाल करने से उनकी बॉडी स्मूथ और सॉफ्ट रहती थी, बिल्कुल मक्खन की तरह। इस प्लांट को यूं ही नहीं, आज भी बहुत सारे लोगों द्वारा पसंद किया जाता है। भारत के सबसे पुराने वेद ऋग्वेद में ये एज अ नेचुरल मेडिसिन भी मेंशन्ड है। यहाँ तक कि अलेक्जेंडर द ग्रेट और क्रिस्टोफर कोलंबस अपने सोल्जर के घावों पर aloe vera का इस्तेमाल किया करते थे। अब ये अनोखा प्लांट आया कहाँ से? तो aloe vera को सबसे ज़्यादा गर्म इलाकों में पाया गया। aloe vera के बेनिफिट्स हम दो तरीके से ले सकते हैं, आइदर उसको कंज्यूम करके और दूसरा तरीका है उसको नॉर्मली अपनी स्किन पे अप्लाई करके। लेकिन दोनों ही केसेस में आपको काफ़ी सावधानी बरतनी पड़ेगी। ऐसा इसलिए क्योंकि जब भी हम aloe vera की लीफ को कट करते हैं तो उससे एक येलो कलर का सब्सटेंस बाहर आता है। आपने पहली बार सुना है क्या? कभी आप उसकी लीफ को कट करके देखेंगे तो येलो कलर का सब्सटेंस बाहर आते दिखेगा, वो बहुत ही ज्यादा पॉइजनस माना जाता है। आप अगर उसको डायरेक्टली अपनी स्किन पर अप्लाई करते हैं तो ये बहुत हार्मफुल हो सकता है। इसीलिए उस येलो सब्सटेंस को हटाकर 4-5 घंटे के लिए आप पानी में छोड़ दीजिए aloe vera की लीफ को, फिर आप गुड टू गो हैं। ऐसा करने से आप एलर्जिक रिएक्शन से बच जाएंगे और अगर आप कंज्यूम करते हैं तो कोई भी साइड इफेक्ट से आप बच सकते हैं। aloe vera को घृत कुमारी के नाम से भी जाना जाता है, जिसका मतलब है यंग गर्ल। ये कई सालों के बाद भी यंग और फ्रेश दिखाई देता है, सिर्फ इसीलिए। Now let's see what are the unique benefits of applying aloe vera on your skin. Number 1, natural sunscreen helps in healing sunburn. हम लोग आजकल अपने लाइफस्टाइल के चलते किसी ना किसी तरीके से सन एक्सपोजर में आ जाते हैं, जिसकी वजह से सनबर्न और यूवी गामा जैसी हार्मफुल रेज से होने वाली प्रॉब्लम्स शुरू हो जाती हैं। aloe vera के अंदर पाए जाने वाला जेल नेचुरल सनस्क्रीन की तरह एक्ट करता है। स्किन में होने वाली इन्फ्लेमेशन और ऐसी कई सारी प्रॉब्लम्स से यह हमको बचाने में काफी अच्छा साबित होता है। As it is rich in antioxidants and minerals, तो इसकी हीलिंग प्रॉपर्टीज आपको कभी भी डिसअपॉइंट नहीं करेंगी। Number 2, helps in anti ageing. Aloe vera के अंदर पाए जाने वाले जेल में भर भर कर विटामिन ई और सी पाया जाता है, जिसकी वजह से ये एंटी एजिंग में हमको हेल्प करता है। साथ ही साथ ये कोलेजन प्रोडक्शन में भी हेल्प करता है और स्किन की इलास्टिसिटी को बढ़ाता है। जानते हैं, जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ने लगती है हमारी स्किन में कोलेजन प्रोडक्शन कम होने लगता है। इसी वजह से फाइन लाइंस और रिंकल्स जैसी प्रॉब्लम्स भी आने लगती हैं, जो ऑफ कोर्स एजिंग की तरफ लेकर जाती हैं। aloe vera इसके लिए एक रामबाण साबित हो सकता है।
शुरुआत में हमने देखा कि अलेक्जेंडर द ग्रेट और क्रिस्टोफर कोलंबस अपने सोल्जर के घावों पर aloe vera का इस्तेमाल किया करते थे। जाहिर सी बात है कि इसके अंदर पाई जाने वाली मेडिसिनल प्रॉपर्टीज कट्स, इंजरीज और बर्न स्किन पर काफी कारगर हैं। आठ गुना ज्यादा तेजी से सेल रीजनरेशन करके यह हमारे वुंड हीलिंग प्रोसेस को बढ़ा देता है। Number four, fights acne and skin infection. Acnes और स्किन एलर्जीज कितनी ज्यादा पेनफुल और इरिटेटिंग हो सकती हैं, ये तो हम सभी जानते हैं। aloe vera की एंटी माइक्रोबियल और एंटीसेप्टिक प्रॉपर्टीज बैक्टीरिया को मारकर एक्नेस और स्किन इन्फेक्शंस के अगेंस्ट फाइट करने में हेल्प करती है। ये स्किन इन्फेक्शन से होने वाली रेडनेस को भी कम करता है और साथ ही साथ नेचुरल टोनर की तरह भी एक्ट करता है और आपके पोर साइज को घटा देता है। डैंड्रफ एक ऐसी प्रॉब्लम है जिससे निपटना इतना आसान नहीं है। फंगल इन्फेक्शन, ड्राई स्किन और एक्सेसिव ऑयली स्किन होने के कारण डैंड्रफ कई सारे लोगों को परेशान करती है। अब हम हर बार एक्सपेंसिव ट्रीटमेंट्स तो नहीं करा सकते। और बात करें डैंड्रफ रिमूविंग शैम्पूज की, तो वो बालों को इस तरीके से नुकसान पहुंचाते हैं कि सिर से डैंड्रफ जाए न जाए, लेकिन सिर से बाल तो जरूर चले जाते हैं। मेडिसिनल प्रॉपर्टीज होने के साथ aloe vera एक नॉन एक्सपेंसिव एंटी फंगल और एंटी माइक्रोबियल मेडिसिन बन जाता है। aloe vera एक ऐसा प्लांट है जिसकी खूबियों की लिस्ट खत्म होने का नाम ही नहीं लेती। ह्यूमन बॉडी के अलग-अलग ऑर्गन को फायदा पहुंचाने के साथ-साथ ये कई सारी बीमारियों को जड़ से भी खत्म कर देता है। हाउएवर, aloe vera को मैं टू वीक्स के लिए अपनी स्किन पर अप्लाई करने वाली हूँ। रिजल्ट्स देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, नमस्ते।